तो हेलो गाइज गुद मॉर्निंग कैसे हो आप सब आपका एक वे फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल आइविल पर जिसमें के हम कर रहे थे प्रिलिम्स और डे की स्रीज और आज हम जाते हैं अपने नेक्स्ट एक करेंट अफेर्स के कुईज पर जिसमें आप सभी को प बारे में पूछ रहा है इंशुरेंस रेगुलेटरी एंड डेवलेप्मेंट ओथरिटी ओफ इंडिया के बारे में तो यहां पर वीडियो पोस्ट करो अपना अंसर लगाओ ऐसे ही हमें हिंदी में भी ये कुशन दे रखा है नीचे हमें भारतिय बीमा नियामक और प्राधिकरन के बारे में बताना है तो आप हिंदी वाले भी पहले वीडियो पोस्ट करो अपने अंसर लगाओ कि आपका अंसर क्या है और तब इसको देखो ठीक है तो चलिए अपना अंसर देख लेते हैं तो सबसे पहले हैं इन्शुरेंस रेगुलेटरी एंड टेट करना लायसेंसिंग करना इंशौरेंस और रिन्शुरेंस इंडस्टरी के इंडिया में बिल्कुल बई यह बीसका काम है तर्ट बोले एकुशनुरेंस रेगुलेट्री अंडवलेट्र को सबस्क्राइब आप सबी को इसकुल कराया तो यह 999 में बनी होगी आगा चरस बनी है तो एक बार बताओ जो यह जो बोड़ी हैं इशुरेंस रेगुलेटरी और ट्रॉटिटी ओफ इंडिया है ड्याट अब न्टीन का था नहुल इप industry-했던 करती तो यह तो अगर आजाए कि केवल इसी एक्ट से पाउर ड्राइव करती है तो यह चीज आप ध्यान रखना एक न्यूज में क्यों यह इस लिए दिख चलो पर इसका अंसर लगा लेते हैं इसका अंसर है बीमा और पुनर निमा उद्योगों को वी नियम्मित करने और लाइसेंस देने का काम इसको सोपा गया है और इसका गटन इस एक्ट के एकोर्डिंग वहा था बिल्कुल वही तीनों ही statement इसके बारे में सही है कथन जो सही है वो बताने तो तीनों ही कथन इसके बारे में क्या है हमारे सही है इसमें एक और चीज है एक हमारा आता है IRDAI Vision 2047 ठीक है यह है IRDAI Vision 2047 क्या है important है याद रखना इसका vision है हमारा है कि 2047 थक हम क्या कर दें insurance for all in insurance for all यह है हमारा विजन 2047 कि हम 2047 तक जितने भी लोगां सबका insurance करदे insurance for all by 2047 कि हम हर एक citizen का चैंने लाइफ हो थो प्रोपरटी हो किसी ने कैसी तरीके से insurance sector के लेकर है यह है हमारा target IRDAI Vision 2047 का ठीक है तो यह चीज द्यान एक नाव एक है हमारी एक और चीज है एक और चीज है क्या एक और चीज है क्या जिसके काणि ये निउस में अभी जो IRDA नहीं वो वो एक चीज लौंच करने वाली है जिसका नाम है Bima Trinity सब्सटेट्र के शुक्तर कि गेंगे सब्सटीं में है आई है इसल प्लैटफों बना दिया जाएगा जो insurer distributor सब को आपस में connect करेगा ठीक है एक convenient portal बनाया जाएगा ठीक है तो बीमा सुगम में क्या गया जाएगा एक portal बनाया जाएगा जिसमें सारे जो stakeholders उनको वहाँ पर connect किया जाएगा दूसरी चीज क्या है बीमा विस्तार बीमा विस्तार मतलब हर एक सेक्टर में जहां पर क्या है वहीं पर insurance को start किया जाएगा जैसे कि comprehensive बंडल पॉलिसी बनाया जाएगी जो है लाइफ हैल्थ प्रोपर्टी एक्सिडेट किसी भी टाइप का रिस्क हो उसी में वह insurance प्रोएड करेंगे तो बीमा में क्या किया जाएगा विस्तार किया जाएगा और तीसरी चीज है बीमा वाहक बीमा वाहक मतलब बीमा वाहक मतलब वुमिन सेंट्रिक वर्कफोर्स त्यार की जाएगी जो ग्राम लेवल पर काम करें ग्राम सभा के लेवल पर काम करें वह क्या करेंगी वह वुमिन सेंट्रिक वर्कफोर्स या वुमिन सेंट्रिक वक्फोर्स क्या करेंगी एजुकेट करेंगी जो भी विमन है उनको विमें बीमा के बारे में तो ये है बीमा के विस्टार के लिए तीन चीजों से मिलके बनती है डार तो रहा बिजन 2047- 25-3 सबwon ci सबसे पहले जब से लिए रभेंट टोगती में और फ्री एक सेस ऑफ ऑशनिक डॉल्फिन और सबस्तेजरी यूरी है डॉलाइन टोल्फिन सबसे portion बताने हैं और यूडि.- यूरी यीजन ing आप जो नमकीन पान यह वहां पे रहती है ऑशनिक डॉल्फिन भी है बोल रहे हैं एंडेमिक इंडिया नोशन में देखो यह एंडेमिक कहां पर होती है बे ओफ बैंगोल रीजन और मेली साउथ इस्ट एश्या में ना की पूरे इंडिया नोशन में ऐसा नहीं है तो यह चुछ डॉल्फिन क्रूशियल टू गंगा रिवर सिस्टम बोले है इनका जो सिस्टम है वो कुछिल यह रिवर सिस्टम के लिए हिंदी में भी देख लो ठेक है इरावडी डॉल्फिन के बारे में आपको बताना था यह बोल रहे हैं कि यह यूरी है लाइन होती है यूरी सेकों बोले हैं इन डोलफिनों का सेंध्टिन गंगा नदी-परिणाली के लिए महन अपने किसके लिए मैखॉंग रिवर सिस्टम के स्टम एपने पड़ी Commerce के लिए ज्यादा इंप्रेख रिख सिस्टम है तो धयान लगना उनके लिए पुरूशल तो फर्स इनमें बार इसके बार में क्या दे रखेंगा और एक और चीज इसके बारे में क्या की दो पाई साथ में दो रिवर्स में यह और पाई जाते हैं hai menli china में पाय जाते हैं दूसरी चीजी इ ait study river में पाय जाते इसले आप लिए लोगती है जो मनने अधलते रह में महा काम रेवर जो महा काम के वह भाव है इस इस ढू capable पर इंडोनेश्याके जो बोर्नियो है वहांपे ठीक है इंडोनेश्याके के बुर्णियोश में मेले पाइब यह थिक महाख्रिवर तो इन तुम के लिए इस Sp Vallik और सब्सक्ते किस लिस्ट में यह आइऊस पनती है ऴी यह दकना समय ही कि किस में आती इंडेंजरली स्ट में Żम बताना हैぜ और लगा हमें उसके बारे में वह दो prep लगा और स्क्रीनिशंट ले लो अंसर लगाओर कि यह है हैंटि में बारे हैं aussi यह से स्टेटमेंट्स हिंदी में उसका दे रखा है तो इनका अंसर लगाओ भाई इसका ले लो तो सबसे पहले बोल रहे हैं कि हुआ इट टैग इस यूनिक इडेंटिफायर फोर इच गोल इस बिल्कुल सही है यह मतलब गोल आइटम के इडेंटिफिकेशन के लिए होता है है बिल्कुल है सबसे पहले यह मतलब इसको एक एंटेटी देती है जो भी आई से नothe होते है बिल्कुल भैइ यह देति यह फर्स्ट अं फ्रस्ट स्टेटमेंट इसकी करेक्ट ए और Second स्टेटमेंट हमारे में इन कोछे हैं कोन सी है ठीक है हुआ इटेक के बारे में ठीक है तो हमारे यह वहला कोशिशन हो जाता है complete आ जाते हैं अपने next question में क्या बोलता है सबसे पहले वैंड लाइट इंटरेक्ट्ट इंटिड़ इन उब्जेक्ट इट कैन आइधर भी तो यह तो आप फेले समें पढ़ लो इंगलिश में और उसके बाद यह हिंदी वाले जो है मतलब स्क्रेंशोट बोलू वीडियो पोस्कों यहां तो बोल रहे हैं जब लाइट इंट्रेक्ट करते किसी अब्जेक्ट के साथ तो वह रिफ्लेक्ट भी हो सकती है रिफ्रेक्ट यह भी हो सकते हैं चल Wagka फार प पार्टिकुलर कलर में और जब्थैटरवी ब्लंगेल डियुल्मार में सोब्क्र इसन तो बोलत है को भी स्कडर में यह कैताय में तरके रहे हो वह तैसका कैट्र में नहीं ही तो यह ने अथाकति में यह तो प्र यहांनोंत guar हदा तब इस पोले रमन इफेक्ट हैपन्स जू टो डिचेंज इन वेवलेंथ बिलकुल रमन इफेक्ट का बोता जब वेवलेंथ चेंज होती है लाइट की जब वह किसी अधर मीडियम से पास होती है परकाश किसी वस्तू के साथ संपर करता है तो या तो वो परवर्तित या प्रशारित हो सकता है बिल्कुल भई जब किसी विशेस रंग के परकाश की धारा किसी तरल मादम से गुजरती है तो तरल दुवारा पर क्रेनित सारा परकाश एपतित परकाश के समान रंग का होता नहीं अलग-अलग color का होता है ये गलत है ठीक है और ये third statement भी correct है तो हमें बताना है सही सही तो आपको दिख रही हैं दो statement correct है और एक statement हमारी क्या है इसमें wrong है ठीक है आजाते हैं अपने next question पर next question में क्या बोलता है ICJ के बारे में बताना है International Court of Justice के बारे में सबसे पहले इसमें दो टाइप के जुरिडिक्शन होते है के advisory एक contentious contentious सबसे पहले बोले है contentious jurisdiction refers to resolving legal disputes between consenting party बिल्कुल legal dispute को solve करने को contentious jurisdiction बोलते हैं जैकर बोल रहे हैं दूसरे होते एडवाइजरी जूरिक्शन एडवाइजरी जूरिक्शन में यूएन जर्नल सेंबली यूएन सिकूर्टी काउंसिल रिक्वेस्ट कर सकते हैं ICJ को कि वह अपना opinion दे किसे legal question पर बिल्कुल वह होता है एडवाइजरी जूरिक्शन तो आप सिट्मिन रूंग होगी फिस्ट नंट सैके क्मिंट हमारे आईसिटे के बारे में करेक्ट हम यह बोल रहे हैं व्यवाद स्पद च्रणल दिकार क्या होता है उसका मिनिंग मतारख यह कानोनी वemark राजियों के बिज कानोन में वैदों को करने से है सलाकार चीजों में क्या किया जाता है जो यह एंड सब्स्क्राइब है और तो है न घर बात्य कारी है तो धर में इसके चिका अब सबसे पहले इस को और किस नाम से जाना जाता है ठीक है उसको किस नाम सी जाना जाता है थो यूएn सब और इसकी काहां से करता है एक निदर लेंड से अपसे निदर लैंड से काम कर रहा है इसके ऑफिशल लेंग्विज क्या है यह यह दकना इसकी ओफिशल लेंग्विज फ्रेंच इंग्लिष कौन सी है इसकी official language दो फ्रेंच वो है French and English इसकी official languages ठीक है French and English इसकी official languages ठीक है ध्यान रखना इसकी official languages कौन कौन सी है ठीक है यह है दो चीज़ दो इसकी jurisdiction यह मैंने बता दिया सब्सक्राइब प्रिकनों के लिए व्यंके नाइन होती है और कितने निख्तार की रहते हैं तो कि ईंगते हैं और हर साल कितने पॉद्टे रहते हैं वह साल उन थार्ड जो थी साल में निकलते रहते हैं यह कुछ कुछ हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के बारे में important important चीजह हो जाते हैं कप्रीट आ जाते हैं अपने next question पर next question क्या है बिलकुल भाई हमारा यह economy के questions है ठीक है तो gross domestic capital formation का मतलब क्या है जो budget and economic surrounding तबाती है वो क्या है सकल गरेलू पुंजी निर्माण जो अक्सर बजट और आर्थिक सर्वेक्षनों में देखा जाता है तो ये इसका मतलब क्या है तो Gross Domestic Capital Formation का मतलब क्या है Gross Domestic Capital Formation का मतलब होता है creation of infrastructure and durable economic assets ठीक है बुनियादी धाचे या टिकाउ आर्थिक संपत्यों का निर्मान करने को बोलते ग्रोस डॉमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन तो इसका अंसर क्या हो गया डी आसान सा था आ जाते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर नेक्स्ट कोश्चन है हमारा किसके बारे में बजट के बा सब्सक्राइब क्या है डी सिंवेस्टमेंट के अंडर्या आता ह। मतलब यहतो कर धैंक्सें कोस्य की प्लकुल पो कर już क्या है यह तो यह प्लीट पर यह क्या है लापाता कर घर रही हैं यह ला लिगृट्ब पर हैच्व suburbs कर रही है और यह क्या कर रही है assets को कम कर रही है in government के थीक को बोलते Capital यह दो ही definition तो फर्स्ट थर्ड जो हो जाती है यह वह आधाड में our for interest and dividend and government investment बिल्कुल भी यह भी इसमें नहीं आता क्योंकि यह भी यह तो सब्सक्राइब करेंगे तो हमें सही विकल्ब बताने तो दो विकल्ब सही है और दो हमारी सच्छ्छ प्राप्ति पुन्जीजद प्राप्ति के बारे में तो यह question हो जाता है हमारा complete आ जाते है अपनी next question पर फिर आ जाता हमारा revenue receipts के बारे में अभी मैंने बताया capital receipts दो चीजे होती है वहाँ पर liability भी create होती है या फिर वहाँ पर assets कम हो जाते government की revenue receipts में यह बिल्कुल सभी statement है ना तो यहाँ पर liability create होती है और ना ही कोई assets reduce होते हैं revenue receipts तो हमें correct statement बताने है correct क्या है correct आपको दिख रही है दो statement correct है एक statement रोंग है ऐसे हिंदी में भी सेमी बोल लखे है राजसव प्राप्तियों के बारे में बताना था बोल रहे हैं यह नहीं तो कोई देंदारी पैदा करती है और नहीं सरकार की संपती में कोई कमी लाते हैं होंगे ठीक है आजाते हैं अपने next question पे next है हमारा counter cyclical fiscal policy के बारे में बताना है किसके बारे में counter cyclical fiscal policy और एक होती है pro cyclical fiscal policy ऐसे हमें इसमें भी हिंदी में भी दे रखा है प्रती चक्रिय राज को शियर नीती और एक दूसरी नीती कौन से प्रो cyclical राज की अनीती देखो यह दो टाइप की होती है जो counter cyclical fiscal policy आप सभी को पता उसमें क्या करेंगे हम उल्टा counter मतलब क्या करेंगे उल्टा जैसे कि अगर मालो हमारा बूम पीड चल रहा है ठीक है बूम पीड चल रहा है तो government क्या करेगी सब कुछ अच्छा चल रहा तो GORMENT क्या करेंगosten को हैığ ज्वर्मेंट करेंगी प्रोशाइकल क्या मतला हमारा मालो स्पेंडिंग में राए जादा स्पेंडिंग बढ़ा देगी उसको बोलते है प्रो साइकली कल जैसे साइकल चल रहा वैसा ही government करेगी जैसे हमारी crisis चल लिए तो crisis चल रही है तो government क्या करेगी crisis में और पैसे रिड्यूस कर देगे उसको बोलते है प्रो साइकली कल fiscal policy तीक है तो समझा दी है मैंने क्या होती है अब देखो हमें बताने हैं बोल रहे हैं counter cyclical fiscal policy बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाती है जब economy crisis आती है तो बिल्कुल सही statement है जब crisis आती है तो जब मालो crisis आती है तो जब government spending बढ़ाएगी तभी तो economy हमारी boom करेगी बिल्कुल तो ये बहुत जरूरी है सेकेंड बोल रहे हैं counter cyclical fiscal policy ऐसी है जहां पर fiscal policy हम रेन्फोर्स करते है business cycle में expansion से एंड देखो इसमें क्या बोल रहे हैं expansion during goods time देखो हमने मैंने अभी बताया है जब बूम पीड चल रहा है अच्छा time चल रहा है अच्छा time में government क्या करेगी spending को reduce करेगी और इसने क्या बोल रह कष्छा time को बढ़ा देगी तो यह मैंने आपको समझा दी counter cyclical fiscal policy क्या होती है यह इए counter cyclical fiscal policy फिर आसा यह पर पोल से बोल रहे हैं कि स्टेब्लाइजेस दी बिजनस साइकल वाइब विंड कोंट्रेक्शनरी इंगुण टाइम देखो अगर अच्छा time चल रहा है प्रो साइकल में अगर चल रहा एक्षा तो यह स्टेट में रहे हैं तो के वल एक स्टेटमेंट के वारे में क्या तीनों स्टेटमेंट में से ए सेम हमारा इसमें भी है कि प्रतिचकरिययर राज कोश्यय नीती आर्थिक संकर्ट के दो रान बहुत इंप्रोटेंट होती है हैं हां बहुत मैतवफपुर्ण होती है सैकेंड बो chap negative करी राज्ट कोशिया नीटी एकाउंटर सैक्लिकल विस्तार है खर्चा है उसको कम कर देगी अपने खर्चे को कम कर देगी जब अच्छा टाइम चल रहा हो गा तो और ज्यादा पैसे डालेगी और जब बूरा टाइम चल रहा बहुत होगा तो यह तो यहिसा करना होता है प्रति परन चल रहे और ओर कम कर दो को बुझत थी के दुनओं गलत दे रखी है यह इस करती है जब जब जयादा से जादा चर्चे करती है इसको बोछते हैं विस्तार वादी राज कौश्य निती तो बống whatsels प्रवाइड करेंगे तो कौन लेगा उनसे तीक है ये तो अपने पैसे कमाने के लिए करेंगे ना अगर लोग इंटरस्ट रेट पर देगी तब हम मान सकते हैं कि government spending बढ़ा रही है तो सेंटमेंट रहुँए फर्सटन सेकेंट करेक्ट है हमें पताने करेक्ट स्टेटमेंट हो के वह दो स्टेटमेंट इसके बारे में करेक्ट हैं कंपनियों में टैक्स की छूट बिल्कुल भाई यह खर्चे में आएगा government के सबसेड तो यह हमारे टोटल आज के जो दस कोशन हो जाते हैं वह जाते हैं कम्प्रीट गाइज अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी विच्छे लेगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कर लेना ठीक है और उसके अलावा अपने फ्रेंड्स में इस से शिरीज के साथ जुड़े रहो देली बेसेश को फेशन को और वीडियो को ऐसा ही लाइक करते रहो और हमारे इनिशेटीव को इतना प्याद देते रहो तो तो खाइस तेंक यू very much for watching the video, for liking the video, for sharing the video, and for loving our initiative. Thank you very much guys.